हेलो गाइस कैसे हो सारे तो आज एक और नई वीडियो में आपके सामने लेका रहा हूँ तो बिसिकली आज की वीडियो में आपको बताऊँगा कि हमारी जो बाइक है उसके अंदर हमारा लाइट के रिगार्डिंग क्या-क्या काम हो रखा है या फिर आप कह सकते हो हमारा ला से बात करो तो हमारी LED हेडलाइट लगी हुई है यह हमारी 90W की हेडलाइट है तो इसका जो जैसे की पता हुगा यह हमारा BS4 है तो इसके अंदर हमारा जैसी चाब भी ओन करेंगे हमारा लाइट्स ओन हो जाती है और लो बीम हमारा ओन हो जाता है तो जैसे अभी चाब यह तो यह हमारे parking lights on होगी एंड इसका जो ring है वो चालू हो गया है एंड इसका जो low beam है उसका मैंने wire निकलवा रखा है क्योंकि हमारा daylight यह भी काफी bright हो जाता है तो अगर इसको मैं अगर high beam पे करता हूं तो हाई वीम पे जैसी में करूंगा तो पूरी light हमारी on हो जाती है तो अगर मैं इसको low beam पे करता हूं तो हमारी light हो जाती है तो जो हमारा high beam वाला button है वह एजा हमारा on-off switch काम करता है इस headlight के लिए तो यह एक तरह से हमारा on-off button है जैसी इसको high beam करूंगा यह हमारी on हो जाएगी and low beam करूंगा तो हमारी off हो जाएगी तो इसका right hand side से कुछ लेना देना नहीं है खाली यहीं से इसको हम operate कर सकते हैं तो इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो हमारी जो नीचे है वो हमारी fog lamps ल three के अंदर हमारा headlight switch आता था मैंने उसी के साथ इसका connection कर रखा है तो इसके अंदर हमारे दो point आते हैं यह हमारा single point हो जाता है तो इस single point को जैसी on करते हैं इसके नीचे मैंने एक light लगा रखे अंडर glow light तो अब यह आपको दिखा देता हूं यह देखो तो यह हमारी on हो जाती है अगर इसको मैं एक point आगे कर देता हूं तो हमारी fog lamps on हो जाती है तो इसका connection मैंने कुछ इस डंग से करा रखा है तो अभी off कर दिया तो दोनों off हो जाती है जैसी मैं इसको on करूंगा तो हमारी नीचे वाली light जो है जो अंडर glow light है वो हमारी on हो ज जाती है तो यह मेरे को काफी सही लगा मेरे को पसंद नहीं कि अलग से कोई button लगाओ तो इसलिए मैंने इसी के साथ इसका connection करवा दिया bs3 वाला यह लगागे इसका हमारा headlight से कोई लेना देना नहीं है यह खाली अंडर glow light एंड हमारा fog lamps के लिए है जैसा कि आपने पुरानी वीडियो में भी देखा होगा तो उसको on करने के लिए हमारे पस यहाँ पे एक switch है जैसी इसको मैं on करता हूँ आप देख सकते हो यह हमारा hazard system on हो जाता है तो एक बार इसका मैं आपको night view भी दिखा दूँगा light का कि रात को कैसा response आता है इसका कैसा नहीं आता है तो guys यह तीन चीज़ है main इसके अंदर एक हमारी headlight एक हमारी fog lamp and एक नीचे अंडर glow light and fourth one is इसका hazard system तो अभी आपको इसका night view मैं दिखा देता वटावट की रात में कैसी क्या look आती है इसकी उसके बाद फिर हम इस वीडियो को end करेंगे तो guys अभी हो चुकी है रात तो अभी आपको इसका night का response चेक करा देता हूं मैं कैसा क्या आता है light का तो अभी सबसे पहले मैं अपना खाली ignition on करता हूं तो जैसी ignition मैं on करता हूं देख सकते हो आप सामने अभी खाली इसके हमारी डियारल ओन हुई है यह देख लो तो डियारल काफी bright है इसकी कि अगर अभी मैं इसकी high beam on करता हूं यह देख वाई बड़ी जबर्दस light है जैसा कि आप को दिख रहा होगा सामने तो headlight मैंने कर दिया off तो अभी नीचे की मैं fog lamps on करने वाला हूं और fog lamps से पहले आपको underglow light दिखाएता हूं क्योंकि इसको एक पॉइंट आगे करते हमारी underglow light जलती है तो यह मैंने underglow light इसकी on कर दिया है तो आप देख सकते हो कि यह मारी underglow light है तो एक बार मैं fog lamps on कर देता हूं यह हमारी fog lamps जो है वो ओन हो चुकी है एक बार सामने से दिखा देता हूं fog lamps यह हो गई हमारी high भी तो अभी हमारी दोनों on है headlight भी और fog lamps भी यह हमारी fog lamps off होगी यह हमारी on होगी है यह हमारी high beam off होगी यह हमारी on होगी तो अभी हमारी सारी lighting on है तो गाइस यह था हमारा रात का response हमारी light का तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना अगर अगर आप अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तागे आपको ऐसे इसी वीडियो और भी आगे मिलती रहें तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट किसी वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू झाल झाल